तो आज मैंने बनाई है Punjabi kadhi, Punjabi रेस्टोरेंट जैसी न्यू ingredients k sath, न्यू स्टाइल में। तो Hello dosto, welcome back in my channel with Anulekha. Channel को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा ताकि मैं आपके लिए अच्छी अच्छी वीडियो लेके आऊँ। तो यहाँ पर मैंने लिया है एक कटोरी बेसन। इस बेसन में मैंने मिलाए हैं चॉप्ड किए हुए अनियंस और चिली माने हरी मिर्च। इससे मैंने बारीक काट लिया है। आप बेसन के अकॉर्डिंग अपनी प्याज और मिर्ची की क्वांटिटी रखिएगा कि आपको कितना खाना है। और अब मैं इसमें ऐड कर दूंगी हमारे नमक स्वाद अनुसार। अब इसमें ऐड कर दूंगी मैं हल्का सा लाल मिर्च का पाउडर। ये देखिए, अब मैं इसमें ऐड कर दूंगी हमारे सौंफ। सौंफ से बहुत अच्छा स्वाद आता है दोस्तों, इसे आप ज़रूर ट्राई करिएगा। और मैं इसे अच्छे से अब मिक्स कर लूँगी। इसमें पहले मैं डाल दूँगी चॉप्ड किए हुए हरा धनिया। और ये हरा धनिया डालने के बाद मैं इसे अच्छे से मिक्स कर दूँगी और धीरे-धीरे पानी डाल के इसे हम एक पेस्ट तैयार कर लेंगे। जैसे पकोड़े का जो पेस्ट होता है, जो आप जानते हैं, तो मैंने यहाँ पर एक पकोड़े वाला पेस्ट रेडी कर लिया है। ये देखिए, तो ये पेस्ट मेरा रेडी है। अब मैंने इसमें लिया है एक दही। दही मैंने करीबन एक पाव माने 250 ग्राम लिया है और इसमें मैंने 3 चम्मच बेसन ऐड कर दिया है। बेसन की क्वांटिटी आप आ, कम या ज़्यादा भी कर सकते हैं। जैसे आपको पतली कढ़ी खाना है तो बेसन आप कम लीजिएगा। और यहाँ मैंने लिया है हल्दी, हल्दी का हल्दी नमक ऐड कर लिया है। और यहाँ पर मैंने लिया है धनिया पाउडर और लाल मिर्च पाउडर। ये इन सब की क्वांटिटी आप अपने बेसन के अकॉर्डिंग रखिएगा। और यहाँ मैंने सौंफ डाल के एक थ्री फोर्थ मैंने चम्मच सौंफ लिया और इसे अच्छे से हम फेंट लेंगे। इसे हमें इतने अच्छे से फेंटना है दोस्तों कि इसमें गठले नहीं रखने चाहिए, गठले नहीं पड़ने चाहिए। और हम इसमें हल्का सा पानी डाल के अच्छे से इसे फेंट लेंगे। ये देखिए, ताकि दही, बेसन और सभी चीज़ें अच्छे से फेंट जाए। अब मैं पकोड़े तल लूँगी। ये देखिए, मैंने आपको यहाँ पर पकोड़े डायरेक्ट तल के बताया क्योंकि पकोड़े निकालना सभी को बनता है दोस्तों। जो मैंने पकोड़े का बैटर तैयार किया था उससे मैंने ये पकोड़े निकाल लिए हैं।
ये देखिए, अब मैं इसे एक प्लेट में निकाल लूँगी। दोनों साइड सेक कर आपको एक प्लेट में निकाल लेना है। अब मैं इसी पकोड़े वाली कढ़ाई में जो तेल बचा था उसी में मैंने एक चम्मच राई के दाने डाले हैं और इसी में मैं एक चम्मच अपने जीरा डाल के अच्छे से भून लूँगी। अब चॉप्ड किए हुए जो मैंने अनियंस रखे थे, प्याज, उसे मैं अच्छे से इसमें डाल के भून लूँगी। ये देखिए, ये अच्छे से भूज रहे हैं और अब इसमें मैं डाल दूँगी चॉप्ड किए हुए हरी मिर्च। हरी मिर्च का ध्यान रखिएगा दोस्तों, हमने लाल मिर्च भी डाली है। ये देखिए, अब इसे हम ऐसे ही भूनते रहेंगे, इसे जलने नहीं देना है। अब मैं इसमें ऐड कर दूँगी हमारे लहसुन और अदरक का पेस्ट। इसे मैंने पेस्ट बना लिया है, आप चाहे तो मानदस्ताने में कूट के भी इसे डाल सकते हैं। ये लहसुन और अदरक का पेस्ट अब मैं इसे अच्छे से मिक्स कर लूँगी। ये देखिए, अब ये अच्छे से मिक्स हो गया है। अब देखिए, ये थोड़े पकने भी लगे हैं। अब ये देखिए, धीरे धीरे प्याज का कलर गोल्डन होते जा रहा है और इसे हम अच्छे से चलाते रहेंगे ताकि ये जले ना। ये देखिए, अब प्याज का, ये देखिए मैं आपको दिखाती हूँ, प्याज का रंग भी गोल्डन हो चुका है। अब मैं इसमें जो मैंने घोल तैयार करके रखा था दही और बेसन का, वो मैं इसमें मिक्स कर दूँगी और थोड़ा सा हम इसमें पानी भी ऐड कर देंगे। ये देखिए, अब अच्छे से ये हम इसे पका लेंगे। ये देखिए, उसी बाउल में मैं पानी को डाल के इसमें मिक्स करके कढ़ाई में डाल दूँगी। ये देखिए, अब पानी और डाल दिया मैंने। अब हम इसे अच्छे से पका लेंगे। अब मैं आपको एक टिप्स देती हूँ कि, और इसमें पहले हम धनिया डाल देते हैं। और टिप्स ये है कि आपको जब भी कढ़ी कैसे पकती है, कब पकती है, ये देखिए वो मैं बताती हूँ। ये देखिए, आपको साइड साइड में जो बेसन दिख रहा है ना, वो बेसन को आपको हटाना है। जब तक ये बेसन की लेयर पूरी क्लियर नहीं हो जाती तब तक आपको कढ़ी को पकाना है। जब तक ये बेसन की लेयर आती रहेगी समझो हमारी कढ़ी पकी नहीं है। जब ये बेसन की लेयर आना बंद हो जाएगी तब हमारी कढ़ी पक जाती है। समझ लीजिए जब हमारी कढ़ी पक चुकी है तो आपको लगातार ऐसे चलाते रहना है ताकि कढ़ी नीचे लगे ना और ये ऊपर आके गैस में गिरे ना। तो ये देखिए, तीन चार मिनट के बाद ये देखिए अब मेरी कढ़ी पक चुकी है। अभी इसमें देखिए बेसन की जो लेयर है वो भी नहीं आ रही है। इसका मतलब हमारी अब कढ़ी पक चुकी है लगभग। थोड़ी देर हम और पकाएंगे इसे। बेसन अच्छे से पक चुका है। ये देखिए अब ये बिल्कुल भी लेयर्स इसमें जो बेसन की जो साइड साइड में लेयर है वो बिल्कुल नहीं आ रही है। इसका मतलब कढ़ी पक चुकी है। अब मैं इसमें डाल दूंगी हमारे फ्राई किए हुए पकोड़े। ये मैंने पकोड़े डाल दिए और इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे। तो ये पक चुकी है मेरी कढ़ी। अब मैं इसमें दूंगी तड़का। अब तड़के के लिए मैंने लिया यहाँ पर एक पैन। इसमें मैं ऐड कर दूंगी ऑयल। ऑयल ऐड करने के बाद मैंने एक बड़ा टीस्पून ऑयल लिया है। इसमें मैंने मस्टर्ड सीड डाली है, माने राई के दाने, और सूखी हुई लाल मिर्च, खड़ी लाल मिर्च लिया है मैंने सूखी हुई। और इसमें मैंने डाल दिए कड़ी पत्ते। ये देखिए क्या आवाज़ आ रही है। और चॉप्ड किए हुए कोरिएंडर लीव्स माने हरी धनिया, हरी धनिया जो चॉप्ड करके रखी थी वो। और अब मैं डाल दूँगी इसमें गरम मसाला। मैंने किचन किंग गरम मसाला लिया है। और इसमें रेड रेड चिली पाउडर जो मैंने ली है कश्मीरी, जो जिसमें हमारी सिर्फ कलर होता है, इसमें तीखापन नहीं होता है। अब मैं इसे मैं कढ़ी में ऐड कर दूंगी ये। और ये देखिए कितना सुंदर कलर आ गया है। और ये कढ़ी का मेरा तड़का लग चुका है। और ये देखिए मेरी कढ़ी रेडी है। तो दोस्तों इसे ज़रूर ट्राई करिएगा और बताइएगा ये कैसी बनी है विद सौंफ। तो।